जय हिंद, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel the smart edu for you में। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूपी Polytechnic एंट्रेंस एग्जामिनेशन 2022 के एक्सपेक्टेड एंट्रेंस एग्जामिनेशन डेट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो यूपी Polytechnic एंट्रेंस एग्जामिनेशन 2022 का एडमिट कार्ड या यूँ कहें कि jeecup 2022 का एडमिट कार्ड था वो 29 मई 2022 को रिलीज़ होने वाला था, लेकिन 29 मई को परीक्षा एजेंसियों से विवाद होने की वजह से एडमिट कार्ड जो रिलीज़ होना था 29 मई को वो रिलीज़ नहीं हो पाया है। ठीक है, ऐसे में जो आपकी एग्जामिनेशन है उनको पोस्टपोन कर दी गई है, लेकिन अभी तक जो एग्जाम डेट है वो इशू नहीं करा गया है। तो एक्सपेक्टेड डेट के बारे में बच्चों की को काफ़ी ज़्यादा क्यूरियोसिटी है कि क्या एक्सपेक्टेड डेट हो सकता है। तो यहाँ कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन जो बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन है उनके उनके जो अगला कार्यक्रम है, ठीक है, उस उनके बेसिक इंफॉर्मेशन के आधार पर मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आपका एग्जाम किस किस डेट में या कब तक आपका हो सकता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को विदाउट वेस्टिंग our time. ठीक है, तो देखिए आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, ठीक है, अगर एग्जाम पोस्टपोन हुआ है तो एटलीस्ट कम से कम 15-20 दिन बाद तो एग्जाम अब हो ही पाएगा। ठीक है, तो 15-20 दिन की अगर हम बात करें तो आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, ठीक है, वो दो टाइम में हो, मतलब कि अब बात करें कि किस डेट से किस डेट के बीच में हो सकता है, तो यहाँ दो तरह से डेट यहाँ पे निकल करके मिल रहा है। ठीक है, एक डेट तो ये है कि आपका 18 जून से लेकर के आपका 25 जून के बीच में यहाँ पे संयोग बन रहा है आपके एग्जाम के होने का। ठीक है, मतलब कि आपका एग्जामिनेशन अगर होना होगा पहले 25 तारीख से तो 18 से लेकर के 25 के बीच में, ठीक है, 25 को भी नहीं, 18 से लेकर के 25 जून के बीच में ही आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो हो सकता है। रीजन क्या है कि 25 जून से आप सभी को शायद पता है या नहीं पता है कि 25 जून से आपका तकरीबन जो 2 या 3 जुलाई तक, ठीक है, 2 या 3 जुलाई तक आपका जो ये सेमेस्टर एग्जाम है, यानी बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन का Polytechnic का जो सेमेस्टर एग्जाम्स हैं वो होने वाले हैं। इस वजह से यहाँ पर जो आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो ये 25 से लेकर के 2 जुलाई 3 जुलाई के बीच में पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो अगर आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होना होगा तो या तो 18 जून से लेकर के 25 जून के बीच में होगा, या फिर आपका फर्स्ट फर्स्ट वीक से फर्स्ट वीक से लेकर के आपका second week, first week to second week, यानी कि पहले हफ्ते से लेकर के दूसरे हफ्ते में आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो हो सकता है। मतलब कि या तो अगर होना होगा, ठीक है, तो 18 जून से लेकर के 25 जून के बीच में अगर जून में होना है तो हो जाएगा, या फिर पहले हफ्ते आपके जुलाई के, ठीक है, बात करें अगर जुलाई के, ठीक है, तो जुलाई के फर्स्ट वीक से लेकर के सेकेंड वीक के बीच में, यानी कि पहले हफ्ते से लेकर के दूसरे हफ्ते के बीच में आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो हो सकता है, ठीक है। तो ये दो एक्सपेक्टेड डेट्स निकल करके आ रहे हैं आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन को लेकर के, ठीक है। तो अब हम बात करें अगर आपका ये एक्सपेक्टेड डेट है और इतना तो होना ही, 18 के बाद तो जाएगा ही जाएगा एटलीस्ट, ठीक है। तो देखो इतना अगर टाइम मिल रहा है तो एटलीस्ट आपके पास 15-17 दिन है, ठीक है। पर तो 15 से 17 दिन के बीच में, ठीक है, आपको मैं प्रोवाइड कराने वाला हूं वो 1400 क्वेश्चंस, ठीक है, वो 1400 क्वेश्चंस जिनमें से 100 आउट ऑफ 100 हर एक सेट में आपको क्वेश्चन लड़के मिलेंगे, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे ये 1400 क्वेश्चन जिसने लगा लिया उसका लाइफ जिंगा लाला, ठीक है। तो कहने का क्या मतलब है कि ये 1400 क्वेश्चंस की पीडीएफ जो आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, ठीक है, इसको आपको रट लेना है। क्या कर लेना है? रट लेना है, ठीक है। अगर नहीं समझ में आता है कुछ तो रट लेना है, क्योंकि यही एग्जाम में आपको 1400 क्वेश्चंस में से ही छाट छाट करके jeecup 9 सेट में जो क्वेश्चन पेपर बनाएगा वो यहीं से क्वेश्चन देगा। अब मैं इस इस बात को कैसे कह सकता हूं, क्योंकि मैं जो ये 1400 क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराऊंगा वो jeecup के द्वारा ही दिए गए हैं, वो jeecup के द्वारा ही उनके आंसर, उनके सॉल्यूशन दिए गए हैं, क्वेश्चंस भी jeecup के द्वारा ही दिए गए हैं, ठीक है। तो ये 1400 क्वेश्चंस के पीडीएफ आप सभी को प्रोवाइड कराए जाएंगे। इसके लिए चाहिए कि आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट करके रखना है, ताकि कोई भी अपडेट आए, कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले उसकी अपडेट आपको मिले, ठीक है। तो ये 1400 क्वेश्चंस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर करके रखिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, ताकि जैसे ही ये क्वेश्चंस आपको मिले आप अपने दोस्तों के साथ इसको प्रिपेयर कर लें 1400 क्वेश्चंस को। और न केवल क्वेश्चंस का पीडीएफ मिलेगा, साथ ही इसका आपको सॉल्यूशन भी मिलेगा। ये 1400 क्वेश्चंस के साथ साथ आपको सॉल्यूशन भी मिलने वाला है, ठीक है। तो सॉल्यूशन भी आपको मिलेगा और ये 1400 क्वेश्चन भी मिलेंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट कर लेना है और साथ ही Telegram Group को ज्वाइन कर लेना है जहां पर आपको पीडीएफ मिलेगा, ठीक है। तो Telegram Group को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक को यूज करके आप Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अगर कोई आपकी क्वायरी ऐसी है जो इस वीडियो में कंप्लीट नहीं हो पाई एग्जामिनेशन डेट को लेकर के या ये पीडीएफ को लेकर के, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, या फिर हमारा आप व्हाट्सअप नंबर नोट कर सकते हैं nine zero seven six nine two nine seven eight four, ठीक है। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है जिसपे आप व्हाट्सअप करके जो आपका पीडीएफ है या फिर यहाँ पे एक्सपेक्टेड एग्जामिनेशन डेट्स हैं, ठीक है, या एडमिट कार्ड है, ये सारी चीज़ों के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। या फिर आप हमको इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हैं, sonuy450 हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, ठीक है। तो आप कहीं से भी हमसे कांटेक्ट करके जानकारी ले सकते हैं। और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि जैसे ही आपके जो एग्जैक्ट डेट है एग्जामिनेशन के, जैसे ही आपके exact examination schedule, admit card date वगैरह आता है, उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके लिए आपको जो है बेल आइकन प्रेस करके उस पर ऑल पे क्लिक करके रखना होगा, ठीक है, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, यही हमारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ। जय हिंद।